हलो दोस्तो मेरा नाम है अंकीत और तिलक लगा कि स्वागत करता हूँ दिल से स्वागत करता हूँ आपका अपडेल पर यंकीत यूटूब चैनल पर जैसा कि आप जानते में डेली खोच-खोच के बहतरी इंप्रोटेंट और उरिजिनल अपडेट साथ के लिए लेकिया आता को सिटिल प्लान को अफिशल नोटिफिकेशन आने वाले हैं मैनेजमेंट ट्रेनी का तो दोलों की बारे में बात करते हैं क्या होने वाले eligibility criteria क्या होने वाले selection procedure हरेक चीज हरेक डेटल आप बस आकरी तक बने दिएगा मेरे सांथ मेरा नाम है अंकित आप देख आप देख र यह अपडेट आपको कैसे पता चलती है सबसे बाले इधर ही पता चलती है शेयर कर देना आप दोस्तों के साथ और अपडेट बेंगित को सब्सक्राइब नहीं किया आप बैल आइकन को प्रेस नहीं किया कर दीजिए आज की पहली बहतरीन अपडेट आ रही है राश्ट्री पाथ निगम लिमिटेट की तरफ से विजए इस्टील की तरफ से management trainee का official notification निकल चुक है जिसके आप all over इंडिया से apply कर सकते हैं advertisement number होने वाला है 1 2020 management trainee vacancy 188 जिसमें से unreserved है 72 mechanical, electrical, electronics and instrumentation, metallurgy, mining, civil, chemical, ceramics विलकुल apply कर सकते हैं mechanical में 77 vacancy, electrical में 45 vacancy है इसके लावर यहाँ पर contract basis पर radiologist की भी vacancy निकली हुई है यह form जो है वो start होने वाला है बस 16 तरीक के तरियार कीज़े आज आएको official website पर और final year वाले है आप तो इसके लिए बिलकुल apply कर पाएंगे link मैं आपको नीचे description पर दे दे रहा हूँ आज की दूसरी बहतरीन अपडेट आ रही है एक चल लाइफ केर की तरफ से जी हां भाई यह PSU है mini government company है ministry of health and family welfare के अंतर आता है इससे पहले हिंदुस्तान latex limited के नाम से भी जाना जाता था यहां पर walking रखा गया है भाई senior technical officer technical officer junior technical officer कुछ और vacancy जिसके लिए बी बीटेक डिप्रूम अल वर इंडिया से आप apply कर सकते हैं यहां पर fixed term में है यह मतलब ए contact basis पर job लगेगी और straight sum को बता दीगा अगर आप पंजाब वाले है हर्याना वाले हिमाचर प्रदेश वाले है त STO यानि कि senior technical officer की vacancy के लिए बीटेक प्लस दो साल का experience technical officer के लिए बीटेक प्लस वन येर का experience और junior technical officer के लिए डिप्लोमा वाले बिल्कुल अप्लाय कर सकते हैं तो हम यह zoom करके सकते हैं कि हर ब्रांच अलिजिबल है every branch अहां अलिजिबल है तो आप वहां पर basically walk-in देने के लि मोहाली पंजाब में पंजाब आपको पहुंचना पर एक वाकिन देने के लिए एज लिमिट और post qualification as on 1220 रखा गया है यानि कि 1120 तक आप एज लिमिट में आने चाहिए और 1220 तक आपकी qualification बीटेक डिप्लोमा ITI complete हो जाना चाहिए अगर complete नहीं हुआ 2020 में pass out होने वाले तो अभी आप इसके लिए एलिजिबल नहीं एज लिमिट यहां पर 37 एस रखी गई है तो 36 साल से कम उमर है आपके तो आप बिल्कुल apply कीज़े को walking देने जाएगा walking जब आप देने जाएगे तो वहां पर पहले return exam होगा return exam में कोई भी negative marking नहीं होगी 30 minute का return exam होगा objective type paper होगा इ उसके बाल आपका selection होने के chances और बढ़ जाएगे जैसे कि हम सभी जानते फिर आपका interview अगरे होगा आपका resume आपके certificate यह सब लेके आपको पहुंच जाना है walking देने के लिए या फिर आप walking देने के लिए नहीं जा पार है तो email के through भी आप अपने document अपना resume पहुंचा सकते है अगर उनको लगा कि भी आप तो capable है आपका resume में ही देखके उना कि दिल खुश हो गया तो आपको बिल्कुल select करेंगे बिल्कुल आपको रखेंगे अपने पास कोई दिक्कत कोई परिशानी वाली बात नहीं है तो भाई लोग कैसी लगी आपको ये updates बताईएगा मुझे म मेरी महनत कैसी लग दी बताईएगा मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो प्रसंद आया होगा like share subscribe क्योंकि मैं आपके लेटेस्ट अपडेट लेके आता रहे तो बहुत जंदिन लोग मिलेंगे भाई लोग जै जवान जै किसान